नमस्कार दोस्तों, अच्छी खबर बिहार के पहले एक्सप्रेसवे को लेकर है, जिसके पहले फेज का निर्माण कार्य जल्द शुरू होने वाला है। लगभग 200 किलोमीटर लंबे आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे के पैकेज वन के लिए जरूरी राशि की मंजूरी दे दी गई है। पैकेज वन के तहत आमस-शिवरामपुर खंड का निर्माण किया जाएगा। 55 किलोमीटर लंबे इस स्ट्रेच के लिए केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने 1390 करोड़ रुपए की स्वीकृति दे दी है। इसके साथ ही ईस्ट-वेस्ट कॉरिडोर यानी गोपालगंज-किशनगंज नेशनल हाईवे को मोहनिया डोभी जीटी रोड से जोड़ने वाले इस बेहद महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी सड़क का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा, जिसे पूरा करने का लक्ष्य साल 2024 रखा गया है। इसके पूरा होने के बाद महज ढाई घंटे में दरभंगा से गया औरंगाबाद जीटी रोड पहुंचना संभव हो जाएगा। ये ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे बिहार का पहला नॉर्थ साउथ कॉरिडोर है, जो आगे चलकर झारखंड बॉर्डर से जयनगर यानी नेपाल बॉर्डर को जोड़ेगा। आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे मोहनिया डोभी हाईवे यानी जीटी रोड पर गया और औरंगाबाद जिला के बॉर्डर के नजदीक आमस से बेलागंज, मोदनगंज, रामनगर, kachi dargah, bidupur ब्रिज, कल्याणपुर, ताजपुर होते हुए दरभंगा शहर के पूर्वी उत्तरी छोर पर स्थित बेला नवादा में ईस्ट-वेस्ट कॉरिडोर हाईवे तक पहुंचेगा। आपको बता दें कि इस एक्सप्रेसवे का निर्माण चार पैकेज में बांटकर किया जाना है। पहले पैकेज में आमस से शिवरामपुर के बीच 55 किलोमीटर का निर्माण होगा, जिस पर पहले एक हजार तिहत्तर दशमलव चार चार करोड़ रुपए खर्च होने की बात थी, लेकिन अब यह 1390 करोड़ रुपए हो चुका है, जिसे मंजूर कर लिया गया है। दूसरा पैकेज शिवरामपुर से रामनगर तक का होगा। चौवन दशमलव तीन शून्य किलोमीटर लंबे इस पैकेज के निर्माण पर एक हजार छियासठ दशमलव छह चार करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। तीसरे पैकेज में कल्याणपुर से पाल दशहरा तक 45 किलोमीटर लंबा हिस्सा बनाया जाएगा, जिसमें करीब 1150 करोड़ रुपए खर्च होंगे। वहीं चौथे और अंतिम पैकेज में पाल दशहरा से बेला नवादा तक सड़क का निर्माण किया जाएगा, जो कि चौवालीस दशमलव एक किलोमीटर लंबा होगा। इस हिस्से को बनाने में पंद्रह सौ चौंतीस दशमलव शून्य सात करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके अलावा रामनगर से सबलपुर तक 14 किलोमीटर सड़क का निर्माण भारतमाला परियोजना के तहत किया जाना है। साथ ही इस सड़क के बीच में पटना के kachi dargah से वैशाली के bidupur तक 6 लेन पुल का निर्माण बिहार सरकार प्राथमिकता के आधार पर अपने संसाधनों से करा रही है। इस तरह चारों पैकेज को तय समय के अंदर पूरा करते हुए आमस-दरभंगा एक्सप्रेसवे को 2024 तक चालू कर दिए जाने की योजना है, जिसके पूरा होने से उत्तर से दक्षिण बिहार के बीच सड़क कनेक्टिविटी बेहतर हो जाएगी। इससे दरभंगा, पटना और गया एयरपोर्ट के बीच भी सीधा संपर्क हो जाएगा, जिससे हवाई सफर करने वालों को भी काफी फायदा होगा। वहीं राजगीर जैसे बड़े टूरिस्ट प्लेस का अप्रोच भी इससे काफी बेहतर हो जाएगा।